प्यारे बच्चे, हमारा आज एक नया चैप्टर हम लोग शुरू करने जा रहे हैं और उस नए चैप्टर का नाम है आपका लिंग, यानी कि जेंडर, पुल्लिंग स्त्रीलिंग, मुख्य रूप से बात ये होगी। तो शुरू करेंगे भैया अच्छे से, आपका चैप्टर शुरू करने जा रहे हैं हम लिंग। क्या बोलेंगे? बहुत अच्छे से चीजों को समझना भैया। लिंग, लिंग होता क्या है, इसकी परिभाषा की बात करें कि हिंदी भाषा में लिंग का क्या अर्थ है। अगर हम लोग बात करते हैं इसकी परिभाषा की, इसकी डेफिनेशन क्या है, तो याद करेंगे लिंग, लिंग किसी के, किसी के स्त्री या पुरुष होने का बोध कराता है। किसी के स्त्री या, स्त्री या पुरुष होने का बोध कराता है। स्त्री या पुरुष होने का, होने का बोध कराता है। क्या बोलेंगे? किसी के स्त्री या पुरुष होने का बोध कराता है। अब स्त्री या पुरुष होने का बोध क्या होता है? जैसे स्त्री या पुरुष होने का बोध क्या होता है, मैं बोलूं लड़का क्या है, लड़का शब्द क्या बोध करा रहा है आपको, पुरुष का या फिर स्त्री का, मेल का या फीमेल का। मेल बोले तो पुरुष और फीमेल बोले तो स्त्री। मैं आपसे पूछूं लड़की किसका बोध करा रहा है शब्द आपका, तो आप कहेंगे भैया स्त्रीलिंग का बोध करा रहा है, स्त्रीलिंग का बोध करा रहा है। इतनी बात छोटी सी, कोई दिक्कत इस बात में? मैं बोल दूं बकरा किसका बोध करा रहा है, तो आप कहेंगे जी पुरुष जाति का बोध करा रहा है। और मैं पूछूं बकरी किसका बोध करा रही है, तो स्त्री जाति का बोध करा रही है। ठीक है, स्त्री जाति का बोध कराती है। कोई भी दिक्कत भाई इस बात में? ठीक है, तो पुरुष जाति और स्त्री जाति होने का जो बोध कराए, बोध मतलब ज्ञान कराए, आपको नॉलेज दे इस बात के बारे में कि ये पुरुष है या ये स्त्री है। ठीक है, इसको हम कहते हैं क्या आपका लिंग कहते हैं। क्या कहते हैं? लिंग कहते हैं। लिखना लिंग का शाब्दिक अर्थ कई बार परीक्षाओं में पूछा गया है। लिंग का अर्थ अगर हम बात करें, शाब्दिक अर्थ क्या होता है लिंग का, क्या बोलेंगे, शाब्दिक अर्थ क्या होता है? लिंग का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? चिन्ह कहते हैं। क्या कहते हैं? चिन्ह या निशान कहते हैं। तो निशान का क्या मतलब है? यानी ये एक निशान है कि ये पुरुष है या फिर स्त्री है। ठीक है, ये पुरुष है या स्त्री है। चिन्ह है ये एक प्रकार का जो बताएगा ये स्त्री है या फिर आपका पुरुष है। ठीक है जी, चलो ध्यान से देखते हैं इस बात को, समझना इस बात को। क्या है प्रश्न हमारा? हमारा प्रश्न घूम फिर के आता है, लिखना हिंदी भाषा में, हिंदी भाषा में क्या कहेंगे? हिंदी भाषा में लिंग दो प्रकार के होते हैं। हिंदी भाषा में लिंग दो प्रकार के होते हैं। क्या बोलेंगे? कितने प्रकार के? दो प्रकार के होते हैं। कितने प्रकार के होते हैं भैया? एक क्वेश्चन ये हो गया आपका। कितने प्रकार के? दो प्रकार के होते हैं। क्या होते हैं? दो प्रकार के होते हैं। और वो दो प्रकार कौन कौन से हैं हमारे? अभी बताया मैंने आपको, दो प्रकार कौन कौन से हैं हमारे। एक तो प्यारे दोस्त हमारा पुल्लिंग हो गया। क्या हो गया? पुल्लिंग हो गया। पुल्लिंग नहीं होता, पुल्लिंग होता है, पुल्लिंग। और एक होता है हमारा, बहुत सारे दोस्त इसको पुरलिंग बोलते हैं अभी भी, स्त्रीलिंग हो गया। देखो पुरलिंग नहीं होता, ऐसे मत लिख देना कभी भी, पुरलिंग लिख देते हैं बहुत सारे लोग, नहीं गलत है। तो क्या कहेंगे? पुल्लिंग होता है। क्या होता है? पुल्लिंग होता है, जो किसका बोध कराता है? जो पुरुष जाति का बोध कराता है। किसका? पुरुष जाति का, पुरुष जाति का बोध कराए। जो किसके बारे में नॉलेज देगा आपको? पुरुष जाति का बोध कराए, उसको क्या बोलेंगे आप लोग? जो पुरुष जाति का बोध कराए वो पुल्लिंग होता है। क्या होता है? पुल्लिंग होता है। और प्यारे दोस्त जो स्त्री जाति का बोध कराए, क्या बोलेंगे? जो स्त्री जाति का बोध कराए, किसका? स्त्री जाति का बोध कराए, स्त्री जाति का बोध कराए, उसको आप क्या कहेंगे? उसको आप कहेंगे कि ये भैया स्त्रीलिंग होता है। क्या बोलेंगे? स्त्रीलिंग होता है। देखना, जैसे कि हम कुछ उदाहरण लेते हैं इसके, और उदाहरण कौन से हैं? जैसे पुलिस जाति का बोध कराने वाला शहर हो गया, शहर, शहर पुल्लिंग शब्द है। गांव पुल्लिंग शब्द है, गांव क्या है? पुल्लिंग शब्द है। गिलास पुल्लिंग शब्द है। अभी आप कहेंगे भैया आप कैसे कह रहे हो इसको कि ये पुल्लिंग है। समाज, समाज नायक पुल्लिंग शब्द है। नायक क्या है? पुल्लिंग शब्द है। तूफान पुल्लिंग शब्द है। पेड़ पुल्लिंग शब्द है। पेड़ जो शब्द है, पेड़ शब्द क्या है? पुल्लिंग शब्द है। रास्ता पुल्लिंग शब्द है। अमरूद पुल्लिंग शब्द है। क्या बोलेंगे? अमरूद पुल्लिंग शब्द है।
क्या बोलेंगे? उभयलिंगी की बात करेंगे अभी आगे चल के, लेकिन हिंदी भाषा में दो ही मान्य। जब केस फंस जाएगा पुल्लिंग और स्त्रीलिंग का, उभयलिंगी मैं आपको बाद में बताऊंगा कि जो पद होते हैं वो उभयलिंगी होते हैं, जैसे राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, ये जाएंगे उभयलिंगी में, उसको भी समझेंगे। पहले क्रम दर क्रम समझे, स्टेप से समझे। स्त्री जाति का बोध कराने वाले एक एक शब्द लिखो आप, एक एक शब्द लिखें। शहर, गांव, गिलास, समाज, नायक, तूफान, पेड़, रास्ता, अमरूद। स्त्री जाति के पूछें तो बोलना कार हो गया, कार आई, ठीक है। वीणा शब्द हो गया, वीणा बजाई, ठीक है। कमीज शब्द हो गया, क्या हो गया? कमीज शब्द हो गया आपका, क्या हो जाएगा? कमीज शब्द हो जाएगा। जैसे टाई शब्द क्या है? टाई शब्द है, ठीक है। ईमानदारी शब्द है, क्या हो गया? ईमानदारी शब्द हो गया आपका, क्या बोलोगे? ईमानदारी हो गया। खिचड़ी शब्द हो गया, क्या हो गया? खिचड़ी शब्द हो गया आपका। खीर बोल दूं मैं, खीर हो गया आपका, क्या बोलेंगे? खीर हो गया। नाली हो गया, क्या हो गया? नाली हो गया। सड़क हो गया, सड़क, ठीक है। तो ये कुछ शब्द है जो स्त्रीलिंग हमने कह दिए। अब बात आई भैया, बात आई कि आपने इनको स्त्री या इनको पुरुष कैसे कह दिया? अपने हिसाब से ही कह दिया क्या? क्या अपने हिसाब से ही कह दिया? नहीं, इसके लिए बच्चे कुछ नियम हैं, इसके लिए कुछ नियम हैं, उन नियमों का पालन आपको करना होगा, तब आप बता देंगे। बहुत बढ़िया, किताब बता रही हैं समीक्षा पाल, बहुत सही बता रही हैं। किताब स्त्रीलिंग है, दाल स्त्रीलिंग है, भाषा स्त्रीलिंग है। चलो भाई, अनुज प्रताप सिंह कह रहे हैं सर जी तोता क्या है? आगे बात करेंगे प्यारे दोस्त, तोता की भी बात करेंगे। तोता क्या होता है, इसकी जाति नहीं है, तो नर तोता पुरुष को, मादा तोता स्त्री को बताता है, ठीक है। अभी स्टेप से सीखो, अभी आप आगे जा रहे हैं थोड़ा, वो भी तोता, खटमल, मकड़ी, इन सब पर आएंगे हम। अब बात आई, याद रख लेना, जैसे हिंदी भाषा कहती है, हिंदी में कितने लिंग? दो लिंग होते हैं, पुल्लिंग और स्त्रीलिंग। संस्कृत में होते हैं तीन, संस्कृत में पुल्लिंग, स्त्रीलिंग और तीसरा नपुंसक लिंग भी होता है। और संस्कृत आपको पढ़नी है नहीं। ओके, आ जाओ भाई ध्यान से। ling ki pehchan के, याद रख लेना सबसे महत्वपूर्ण बात है, ling ki pehchan के पहचान के तीन तरीके हैं। क्या बोलोगे? ling ki pehchan के तीन तरीके हैं। कौन से तीन तरीके, कौन कौन से हैं? नंबर एक याद रख लेना, सर्वनाम का प्रयोग करके। किसका? सर्वनाम का प्रयोग करके।
सर्वनाम का प्रयोग करके आप लिंग का पता लगा सकते हैं। कैसे जी, अभी बात करेंगे। दूसरा है विशेषण का प्रयोग करके, इसका विशेषण का प्रयोग करके, विशेषण का प्रयोग करके। तीसरा है क्रिया, या बोलेंगे क्रिया का, क्रिया का, क्रिया का प्रयोग करके। तो कितनी प्रकार से पता लगा सकते हैं? तीन प्रकार से पता लगा सकते हैं, सर्वनाम से, विशेषण से या फिर क्रिया से। अब कुछ बच्चे ऐसे होंगे जिनको ये ही नहीं पता है जी सर्वनाम क्या होता है भैया। तो सर्वनाम होता है प्यारे दोस्त, मैं या उससे जितने भी शब्द बने, मैं हो गया, मेरा हो गया, ठीक है, हमसे बनने वाले शब्द हमारा, हमको, ठीक है, तुमसे बनने वाले शब्द तुम्हारा, तुम्हारी आदि शब्दों को लगा देते हैं, ठीक है, तुम्हारा, तुम्हारी हो गया, ठीक है, ये हो गया, वे हो गया। तो कुल मिलाकर के क्या बात करेंगे, मैं तुम आप होते हैं, मैं तुम आप, ठीक है जी, मैं तुम आप होते हैं, हम होता है, हम होता है, हम भी प्रयोग करते हैं, यह वह ये वे, इनका प्रयोग भी करते हैं। ओके, चलो जी, विशेषण क्या होता है भैया? विशेषण होता है जैसे अच्छा हो गया, अच्छी हो गया, क्या हो गया? अच्छा, अच्छी, मोटा, मोटी, किसी चीज की विशेषता बताते हैं। लड़की मोटी है तो ये लड़की की विशेषता बता रहा है, यानी विशेषण है। मोटा क्या है? विशेषण है। मोटा क्या है? इनका प्रयोग करके, क्रिया का प्रयोग करके क्या रहा है, रहा है, रही है। तो वाक्य जब प्रयोग करेंगे, रहा है, रही है, हुई स्त्रीलिंग है, हुआ पुल्लिंग है, हुआ क्या है? पुल्लिंग है। अब ये सीखना है हमको अच्छी तरह से, ये अच्छी तरह से हमको सीखना है। अब मैं आपको कोई शब्द दूंगा, जैसे मैंने पूछा आपसे कलम बताओ भाई स्त्रीलिंग है या पुल्लिंग है, कलम बताओ स्त्रीलिंग या फिर आपका पुल्लिंग होगा, पहला प्रश्न। तो आप क्या बोलेंगे भैया तीन चीजों का प्रयोग करूंगा। प्रयोग कैसे करना है इससे पहले शब्द लगाना। तो सर्वनाम यानी मेरा कलम या मेरी कलम, मेरा कलम या फिर मेरी कलम, तो क्या बोलोगे? मेरी कलम आएगा, यानी कि मेरा कलम थोड़ी लगा दोगे, हैं, गलत हो जाएगा, गलत हो जाएगा, तो पुल्लिंग नहीं होगा। जैसे मैं बोल दूं बस्ता शब्द है, बस्ता के आगे लगाना, क्या बोलोगे भैया? या तो लगा सकता हूं मेरा, मेरी बस्ता थोड़ी लगा दोगे, विशेषण लगा लो, अच्छी बस्ता लिखोगे या अच्छा बस्ता लिखोगे? बोलो भाई, बस्ता बस्ता मिला लिखोगे या बस्ता मिली लिखोगे? तो बस्ता मिला, आ, जैसे इसमें आया हुआ, आ आएगा तो यानी कि किसका बोध करा रहा है? पुल्लिंग का बोध करा रहा है। किसका? पुल्लिंग का बोध करा रहा है। चलो भाई, ये तो हुई कॉमन सी बात, यानी तीन का प्रयोग करके हम देख सकते हैं, हम देख सकते हैं। अब मैं कुछ शब्द देता हूं आपको, जैसे एक्सरसाइज के लिए कुछ शब्द देता हूं मैं आपको। एक शब्द है समास, क्या बोलेंगे? समाज शब्द हो गया। समाज में बताओ क्या होगा आपका। एग्जाम्पल के लिए दूसरा शब्द हो गया नियति, क्या बोलेंगे? नियति शब्द में बताओ क्या हो जाएगा। तीसरा एग्जाम्पल हो गया आपका भाग्य हो गया। भाग्य में बताओ भैया क्या होगा, स्त्रीलिंग होगा या पुल्लिंग होगा? अब आप थोड़ा थोड़ा अपना पेन चलाने लगे होगे। मैं बोलूं फ्रिज शब्द में बताओ, फ्रिज शब्द में क्या हो जाएगा। एग्जाम्पल के लिए मैं बोल दूं जिस पर हम लिख रहे हैं बोर्ड शब्द में क्या हो जाएगा। ठीक है, क्या बोलेंगे? बोलो भाई फटाफट से। पांचों बताने हैं आपको, पांचों बताने हैं, प्रयोग करके देखें। अब ऐसे ही बात करें आगे इससे, जैसे मैं पूछूं नदी शब्द हो गया, क्या हो गया? नदी शब्द हो गया आपका। ठीक है जी, चलो क्या हो गया? नदी शब्द हो गया। और आगे की बात करते हैं, आगे की बात करते हैं, क्या? भ्रष्टाचार हो गया। क्या हो गया? भ्रष्टाचार हो गया। क्या बोलोगे? भ्रष्टाचार हो गया। ठीक है, इसका बताएं। एग्जाम्पल के लिए एक लिख लिया हमने, वायरिंग शब्द लिख लिया। वायरिंग शब्द में बताएं स्त्रीलिंग होगा या पुल्लिंग होगा। जैसे एक शब्द हमने लिख लिया, बरामदा शब्द लिख लिया, पुल्लिंग होगा या स्त्रीलिंग होगा। जैसे एक शब्द और लिख लेते हैं हम, क्या लिख लिया? खाट शब्द लिख लिया, खाट शब्द। एक और शब्द हमने लिख लिया प्यारे दोस्त, क्या? चीनी बता दिया। चीनी शब्द बताएं, स्त्रीलिंग है या पुल्लिंग है? ये तो खाने वाली चीज है, ये बाद में बोध कराएंगे इसका। चीनी, चीनी खाई, चीनी व्यक्ति भी हो सकता आया, दोनों में प्रयोग हो सकता है, इसीलिए ऐसे ऐसे बचेंगे हम। जैसे क्लियर कट वाला कौन सा हो गया? स्टूल ले लेते हैं एक शब्द, स्टूल। भाई सबके उत्तर उम्मीद करूंगा उन तीनों का प्रयोग करेंगे तो ठीक आएंगे। जैसे देखो ध्यान से क्या होगा, तो जो समाज है, तो बोलो भाई समाज अच्छा या अच्छी, मेरा समाज या मेरी समाज, तो मेरा समाज होगा, यानी कि पुल्लिंग शब्द होगा। नियति साथ नहीं दे रही, नियति साथ नहीं दे रही, तो रही आया, या बोले मेरी नियति, उसकी नियति, तो क्या बोलेंगे? ये भैया साथ नहीं दे रही, तो स्त्रीलिंग हो गया।
बताना जिसके सारे ठीक हो जाए। भाग्य, मेरा भाग्य या मेरी भाग्य, तो मेरा भाग्य यानी कि पुल्लिंग हो गया। फ्रिज, हमारा फ्रिज होगा ना, अच्छा फ्रिज है, अच्छी फ्रिज थोड़ी बोलोगे, या ऐसा थोड़ी बोलोगे हमारी फ्रिज, हमारा फ्रिज। बोर्ड, हमारा बोर्ड है भैया, अच्छा बोर्ड है। नदी, मेरी नदी, तो ऐसे तो नहीं बोलेंगे, वाक्य प्रयोग करो, हमारी नदी या नदी बह रही है, तो नदी बह रही है तो स्त्रीलिंग हो गया। क्या हो गया? स्त्रीलिंग हो गया। ओके, चलो भैया, कोई बोले इस बात में। अब देखो बोर्ड में मैं वर्तनी में बताऊंगा आपको, मैंने बोर्ड के नीचे यहां उत, क्या लगा दिया, बिंदी लगा दी। अंग्रेजी नाम में कभी बिंदी नहीं लगती, अंग्रेजी के नाम में कभी भी बिंदी नहीं लगती है। ये मैं आपको जब शुद्धि सिखाऊंगा तब सिखाऊंगा, जादू नियम। चलो भाई, भ्रष्टाचार का क्या होगा? भ्रष्टाचार बढ़ रहा है, क्या बोलेंगे? भ्रष्टाचार बढ़ रहा है तो पुल्लिंग हो गया। वायरिंग अच्छी है, तार वाली जो होती है, वायरिंग क्या है? अच्छी है, तो ये स्त्रीलिंग को बता रहा है। हमारी वायरिंग खराब हो गई। बरामदा चौड़ा है, चौड़ी थोड़ी लिखोगे, सड़क को लिखोगे चौड़ी है, हमारा बरामदा लिखोगे तो पुल्लिंग हो गया। क्या हो गया? पुल्लिंग हो गया। खाट, मेरी खाट, हमारी खाट, अच्छी खाट, तो स्त्रीलिंग हो गया। स्टूल, मेरा स्टूल, हमारा स्टूल, स्टूल बड़ा है, स्टूल छोटा है, छोटा छोटी नहीं आएंगे, छोटा छोटी नहीं आएंगे। बोले भाई वो बच्चे एक बार बताओ थम्स अप करके जिनके दस के दस ठीक है, दस क्या ये तो ग्यारह हो गए। तो उम्मीद करूंगा ये जो तीन प्रयोग मैंने बताए इनका प्रयोग आप कर पाएंगे। बोल दो धमाकेदार तरीके से, धमाकेदार तरीके से, तब आगे बढ़ेंगे कि हाँ भैया छोटी सी एक बात पल्ले पड़ी, छोटी सी एक बात पल्ले पड़ी कि कैसे प्रयोग करते हैं। बहुत बढ़िया। एक आगे भाग रहा है, एक आगे भाग रहा है मोहित यादव, उसका यहां बिल्कुल ध्यान नहीं है, हैं कुछ की कुछ पूछ रहा, जो आगे पढ़ेंगे उनको क्यों पूछ रहे हो, बताएंगे अभी, धैर्य रखो थोड़ी देर का। कल की क्लास में बताऊंगा सारे अपवाद कौन कौन से होते हैं। जैसे दही, हम सोचते हैं दही खाई तो हम गलत बोलते हैं, हमको बोलना दही खाया, दही पुल्लिंग शब्द है हिंदी के अनुसार। गजब भाई लड़को गजब, धुआं धुआं कर दिया। अब नाम भी नहीं दिख रहे हैं, इतनी रफ्तार से आप कमेंट कर रहे हैं, किसी का नाम पढ़ पाना मुश्किल है, हैं? चलो भाई, नाम पढ़ पाना बेहद मुश्किल हो गया है। तो सही है भाई, सबका दस बटे दस कह रहे हैं भाई। भैया क्वेश्चन तो ग्यारह हैं, दस बटे दस कैसे?
चलो आगे बढ़ो, कोई दिक्कत नहीं, धीरे धीरे सीखोगे, गलती भी हुई होगी तो कोई दिक्कत नहीं। अब दूसरे टॉपिक पर आते हैं। दूसरा टॉपिक है लिंग परिवर्तन। ये तो एक तो हुई पहचान, अब दूसरा आया लिंग परिवर्तन। सबसे ज्यादा प्रश्न पूछे जाने के चांसेस आपके या तो प्रयोग से पूछ लेता है, प्रयोग से पूछ लेगा कौन सा स्त्रीलिंग है शब्द और कौन सा नहीं है। अब लिंग परिवर्तन की अगर बात करते हैं तो लिंग परिवर्तन में पहली चीज आती है आपका, याद रख लेना, नंबर एक, अक का ईका में परिवर्तन। लिखो, अक का ईका में परिवर्तन, अक का ईका में परिवर्तन, अक का ईका में परिवर्तन। जो अक होता है वो पुल्लिंग को दर्शाता है और ईका कहीं भी मिले वो स्त्रीलिंग को दर्शाता है। तो अक पुल्लिंग का स्त्रीलिंग में अगर हम बदलें तो अक का क्या होगा, ईका होगा। तो ये भी शब्दों की एक पहचान हुई, ये भी शब्दों की क्या हुई, एक पहचान हुई। एक पहचान कैसे भैया, एक पहचान कैसे, ध्यान से देखना। तो कहीं भी अक आ जाए, जैसे लेखक हो गया, लेखक, आप भी सोचो एक एक शब्द जिनमें अक आता हो, तो लेखक किसकी ध्वनि आ रही है, अक की ध्वनि आ रही है। और मैंने बोला ई का, तो एक तरीका तो ये है कि मैं इसका ये बना दूं लेखिका, तो इसमें ई कैसी है, बड़ी ई, दीर्घ ई। लेकिन मैंने यहां कैसी ई बनाई है, लघु। ये छोटी ई होती है स्वरों में, मैंने आपको बताया था, ये दीर्घ होती है। दीर्घ इधर चढ़ती है और लघु इधर चढ़ती है, ये बाएं तरफ और ये दाएं तरफ चढ़ती है, समझे? आ जाओ भाई। तो ये तो गलत हो गया भैया, तो बड़ी ई कभी मत चढ़ाना, क्या चढ़ेगी, छोटी ई चढ़ेगी। तो शब्द क्या बनेगा, लेखिका शब्द बन जाएगा, अक का ई का में। अच्छा भाई आप बोलो, अक वाले जितने भी हैं, गायक बोला एक बच्चे ने, आपके शब्द लेंगे, सेवक बोला, बालक बोला, क्या बोला, सेवक बोला एक बच्चे ने, एक ने बोला बालक का क्या हो जाएगा, किसका, बालक हो गया। एक ने बोला अध्यापक का क्या हो जाएगा, किसका, अध्यापक का क्या हो जाएगा। ठीक है जी। एक प्यारे दोस्त ने बोला, अर्थपूर्ण शब्द बोलना, ऐसे नहीं कुछ भी बोल दो। पाठक बोला एक हमारे दोस्त ने, क्या बोला, पाठक का बता दो भैया, पाठक का, ठीक है। एक हमारे दोस्त ने बोला क्या, परिचायक, क्या बोलेंगे, परिचायक हो गया, क्या हो गया, परिचायक। एक क्या हो गया आपका? प्रेरक शब्द हो गया। क्या हो गया? प्रेरक शब्द हो गया। ये क्या बता रहा है आपका? अक का बोध करा रहा है। किसका? अक का बोध कराता है। बहुत बढ़िया। और भी है भाई कोई जिसका अक का कोई शब्द हो। नायक बता रहे हैं बच्चे। अबे नायक गायक के जैसा ही तो होगा, नायक क्या अलग हो जाएगा? है बताओ भाई। पालक, ये शब्द अच्छा है। संरक्षक, संरक्षक हो गया, ठीक है जी। एक शब्द ले लेते हैं हम, क्या बच्चे, एक शब्द ले लेते हैं हम, कौन सा आपका? संरक्षक के साथ में भक्षक हो गया। क्या हो गया? भक्षक शब्द हो गया हमारा। क्या हो गया? भक्षक शब्द हो गया, ठीक है जी। कोई भी दिक्कत इस बात में? एक शब्द हो गया हमारा पालक हो गया। क्या हो गया? पालक शब्द हो गया, ठीक है। बताओ भाई, तो ई का बना दो, ई का बना दो। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। विधायक बिल्कुल होगा, विधायक बिल्कुल होगा। चलो भाई आगे देखना, अब अब देखना ध्यान से। बस ढोलक बता रहा, ढोलक खुद ही स्त्रीलिंग शब्द है। ऐसा शब्द बताना जो पुल्लिंग हो और अक बताए। ढोलक तो मेरी ढोलक, ढोलक तो पहले ही स्त्रीलिंग है, उसको क्या बदलोगे आप, हैं? चलो बोलो भाई, गायक का क्या हो जाएगा? गायिका हो जाएगा। क्या सभी शब्द बदल जाएंगे भैया जिनमें अक आएगा? नहीं, सब नहीं बदलेंगे, अर्थ ही नहीं देगा। अब आप कुछ भी शब्द ले लो, मान के चलो किसी बच्चे का, अब किसी ने ले लिया बच्चे ने ऐबक ले रखा है एक ने, अब एबिका थोड़ी कर दूंगा इसका, नहीं, ये तो सरनेम है। सेवक का क्या होगा? सेविका होगा। तो जो बहुत महत्वपूर्ण है वो सब आपके सामने है। बालक का क्या हो जाएगा? बनाओ भाई, अब ई का बनाओ, ई का। तो बालिका मत लिख देना, एक ऑप्शन आएगा बालिका, और अंधे होकर कुछ बच्चे लिख देते हैं, तो बोलना लघु ई भैया ने बताई थी। अध्यापिका होता है, क्या होगा? अध्यापिका हो जाएगा। क्या हो जाएगा प्यारे बच्चे? अध्यापिका हो जाएगा, ठीक है। कोई समझे? चलो भाई, लाइट पूछ रहा है एक, लाइट पुल्लिंग है स्त्रीलिंग? भैया लाइट आई, लाइट अच्छी है। चलो पाठक का क्या बोलेंगे? पाठिका बनाए। शब्दों पे मत जाया करो, शब्द हिंदी भाषा में करोड़ों हैं, आप करोड़ों शब्दों को बोलने का प्रयास मत करो, नियम समझो क्या कहता है। परिचायक का क्या होगा? परिचायिका होगा। क्या होगा? परिचायिका होगा, ठीक है। प्रेरक का क्या हो जाएगा? प्रेरिका हो जाएगा, प्रेरक, ठीक है। कोई पुरुष है प्रेरक जैसे बोल देते हैं, ठीक है भाई। संरक्षक हो गया, संरक्षिका हो जाएगा। क्या हो जाएगा? संरक्षिका हो जाएगा। भक्षक का क्या हो जाएगा? भक्षिका हो जाएगा। क्या हो जाएगा? भक्षिका हो जाएगा। पालक का क्या बन जाएगा? पालिका। पालक मतलब पालने वाला, और पालिका, पालिका क्या होगा आपका? गुरुजी नालायक का नालायिका होगा क्या? नहीं भैया, नहीं होगा, बिल्कुल भी नहीं होगा। सभी शब्दों के नहीं बनते हैं।
बहुत बढ़िया भाई, बहुत सही। महक का बता दो। अबे महक का क्या मही का लिखे हुए, सोचो खुद। मुनीष कुमार कह रहे सर डॉक्टर का बता दीजिए। बेटा ब्लॉक करवा दूंगा जो ध्यान से नहीं पढ़ेगा तो, जितना पढ़ा रहा हूं उसे समझो। बोले ना पद आएंगे अभी, धीरे धीरे जब चैप्टर खत्म होया करे तब बोलो। मेहनत क्या है भैया जी? मेहनत एक बच्चे स्त्रीलिंग शब्द है, मेरी मेहनत बेकार नहीं जाएगी। आप क्या प्रयोग नहीं कर पा रहे? मेरा, मेरी, अच्छा, अच्छी, रहा है, रही है, नहीं लगा पा रहे क्या आप हैं भाई? फिर अगर कोई कोई बच्चा नहीं लगा पा रहा, दही पुल्लिंग क्यों है बेटा बताऊंगा, आओगे आप उस पर। चलो कोई दिक्कत, कोई दिक्कत भाई इस बात में? तो अक का किसमें परिवर्तन करना है, ई का में बताना है। रक्षक का हो जाएगा, बिल्कुल होगा, रक्षिका हो जाएगा, रक्षक का रक्षिका बन जाता है आपका रक्षक का। ठीक है जी, आगे बढ़ेंगे भैया, आगे बढ़ेंगे। अक का किसमें? नायक का नायिका हमेशा होगा, खलनायक का खलनायिका बिल्कुल हो जाएगा, कोई भी दिक्कत नहीं है। ये बोलते हैं अक का ई का में। दूसरा आता है कहीं भी मान लिखा मिले, अभी लेखपाल में पूछा गया इससे मान से क्वेश्चन। मान का क्या हो जाएगा आपका? मान का हो जाता है आपका मति। कैसी ती होगी? दीर्घ ती होगी। कैसी? दीर्घ ती होगी। मान का क्या बना देंगे? मति बना देंगे। क्या बोलोगे? मति बना देंगे। जैसे कुछ शब्द ले लेते हैं मान वाले, कुछ शब्द मान वाले शब्दों में आपका जैसे श्रीमान आ गया, श्रीमान आ गया तो बहुत सारा बच्चा गलती करके आता है और बोलता है श्रीमती हो जाएंगी भैया, तो श्रीमती एक गलत शब्द है। क्या बनाएंगे स्त्रीलिंग में? दीर्घ ती बनानी है। तो ये कैसी? बाएं तरफ छोटी चढ़ती है, तो ये गलत हो गई। ये क्या हो गई? गलत। सही क्या होगी? श्रीमती होगी। क्या हो जाएगी? श्रीमती जी हो जाएंगी। जैसे बुद्धिमान है, अब लिखो ऐसे शब्द अपने दिमाग में लेकर के आओ जिनमें मान आता हो। जैसे बुद्धिमान शब्द हो गया, क्या हो गया? बुद्धिमान शब्द हो गया। जैसे आयुष्मान शब्द हो गया, क्या बोलोगे? आयुष्मान शब्द हो गया आपका। जैसे प्यारे दोस्त हमारा शक्तिमान आता था, देखा भाई शक्तिमान नहीं, शक शक शक्तिमान घूम के। चलो भाई, चलो भाई, चलो बोलो भाई फटाफट से। बुद्धिमान की बात करते हैं, किसकी? बुद्धिमान की बात कर लेते हैं। तो मान का क्या बोलेंगे? मति में हो जाएगा। तो बुद्धिमान का हो जाता है बुद्धिमती हो जाएगा। ती बड़ी बनानी है, ती कैसी? बड़ी बनानी है। चलो भाई आयुष्मान का क्या हो जाएगा? आयुष्मती हो जाएगा। क्या बोलेगा? आयुष्मती हो जाएगा। बोलो भाई आयुष्मती हो जाता है। शक्तिमान का क्या होगा? शक्तिमती हो जाएगा। क्या बोलेंगे? शक्तिमती हो जाएगा।
ठीक है ना। अब मैं बोलूं कि भैया क्या सारे बदल जाएंगे? अब जैसे एक शब्द ले लिया मैंने, अपमान है, अपमान हुआ, ये पुल्लिंग शब्द है, क्या इसका स्त्रीलिंग बन जाएगा? है, हमेशा बन जाएगा। क्या अपमति कर दूं इसको मैं? अपमति, पर मूर्ख, ये कोई शब्द थोड़ी है। आप कहोगे भैया बहका रहे हो, मान का हमेशा मति नहीं होता है। क्या बोलेंगे? अर्थपूर्ण भी आपको बनाना है। जैसे मेहमान शब्द है, क्या मेहमती कर दूं मैं? नहीं जी। स्वाभिमान शब्द है, स्वाभिमती कर दूं क्या? नहीं जी। क्या बोलेंगे? बिल्कुल नहीं करेंगे भैया जी, बिल्कुल भी नहीं करेंगे। ओके, समझे इस बात को। सम्मान का बोलो भैया, सम्मान का सम्मति कर देंगे, अर्थ बदल गया। सम्मति तो सहमति को कहते हैं, सम्मान अलग शब्द नहीं बनेगा। अभिमान का अभिमति कर दूं? नहीं। गुमान का गुमती कर दूं? नहीं होगा। अब आप समझ गए होंगे कि सारे शब्दों का नहीं हो सकता। आर्यमान भी तो आता था जी टीप, आर्यमान का हो जाएगा, आर्यमती क्यों नहीं होगा? बिल्कुल हो जाएगा। चलो भाई, अर्थपूर्ण शब्द बनाना है। ऐसे ही बच्चे आता है आपका तीसरा नियम। तीसरा नियम कहता है कहीं भी वान आपको, पहली बात तो परीक्षा में वो वो शब्द देगा जो परिवर्तित हो सकते हैं, आपके दिमाग के हिसाब से नहीं, कुछ भी आपके दिमाग में आ जाए नहीं, जो परिवर्तन जिनमें संभव है। जैसे भाग्यवान खाना क्यों नहीं बना रही हो, भाग्यवान तो वान का वती होगा, यानी कि भाग्यवती हो जाएगा। क्या हो जाएगा? भाग्यवती महिला को दर्शा रहा है। किसको? महिला को दर्शा रहा है। जैसे बलवान शब्द हो गया, बलवान शब्द बड़ा पूछा जाता है, बलवान, ठीक है। भगवान शब्द पूछा जाता है, भगवान का स्त्रीलिंग क्या हो जाएगा? भगवान का। सत्यवान का बताओ भैया, सत्यवान का स्त्रीलिंग क्या हो जाएगा? तो वान कहीं भी है, किसमें बदल देंगे? जैसे बोलते हैं भाई ये तो, ये तो क्या हो गया, पुत्रवान है, पुत्रवान, ठीक है, पुत्रवान होने का आशीर्वाद दिया। चलो भाई बोलो भैया, गुरुजी सभी शब्दों को नहीं बदल सकते, समझ में आ गया, बहुत बढ़िया, यही समझ में आना चाहिए, यही समझ में आना चाहिए। तो बलवान का क्या होगा, फिर से देख लेना, ती छोटी मत बनाना, तो ती क्या बनाएंगे, बलवती, बड़ी बनाएंगे, ठीक है। भगवान का क्या होगा, भगवती होगा, क्या होगा, भगवती होगा। सत्यवान का क्या होगा आपका, सत्यवान का सत्यवती होगा। पुत्रवान का क्या होगा, पुत्रवती होगा, क्या होगा, पुत्रवती होगा। बोलो भाई, पुत्रवती होगा। प्रकाशक का बन जाएगा जी, हाँ प्रकाशिका बन जाएगा, बिल्कुल बन जाएगा, बहुत बढ़िया। विकास यादव जी कह रहे हैं सर जी बहुत मजा आ रहा है। अरे मेरे दोस्त बहुत अच्छा, thank you.
चलो भाई, बात समझे, तीन समझे। अक का ईका में कर देंगे भैया, अक का ईका में कर देंगे, और आपका वान का वती में, मान का मती में कर देंगे। चौथे पर आएंगे, चौथा है आ प्रत्यय लगा करके, क्या लगा करके? आ प्रत्यय लगा करके स्त्रीलिंग का निर्माण। आ प्रत्यय लगाकर, आ प्रत्यय लगाकर स्त्रीलिंग का निर्माण, समझना कैसे करते हैं। आ प्रत्यय लगा करके स्त्रीलिंग का निर्माण, और स्त्रीलिंग का निर्माण कैसे होगा देखना जरा ध्यान से, देखना जरा ध्यान से कैसे होगा। आ प्रत्यय लगा करके स्त्रीलिंग का निर्माण कैसे करेंगे, समझना इस बात को। अब बात आ गई महत्वपूर्ण, क्या बोलेंगे? धनवान का धनवती हो जाएगा, बिल्कुल हो जाएगा, धनवान का धनवती होता है, परीक्षा में पूछा भी गया है। लेकिन पहलवान का पहलवती मत कर देना। जैसे गुणवान शब्द है, गुणवान का महिला के लिए क्या बोलते हैं? गुणवान, गुणवती बोलते हैं। महिला को क्या बोलते हैं? गुणवती बोलेंगे, गुणवान का बन जाएगा। ये परीक्षा में पूछा जा सकता है। बहुत बढ़िया सर जी, हिंदी में टॉप करूंगा। <laughs> भैया कैसे करोगे? हिंदी नहीं पीईटी बोलो, पीईटी में टॉप करूंगा, ठीक है। गर्भवान का बन जाएगा भैया, बिल्कुल बन जाएगा गर्भवती। लेकिन मेरे दोस्त पुरुष कभी भी गर्भवान हो नहीं सकता, पुरुष के अंदर गर्भ हो नहीं सकता, इसीलिए गर्भवान शब्द लगाते नहीं है। ओके, होता तो जरूर बना देते, ठीक है। बोले भाई शैलेश कुमार जी बहुत thank you. चलो, अपमान का क्या अपमति हो जाएगा? एक बच्चा पूछ रहा, आपने सुना आज तक अपमति? बोलो, अपमति शब्द तुमने कहीं सुना हो तो मुझे बता दो। आ प्रत्यय लगा करके, आ प्रत्यय क्या होते हैं? एक शब्दांश होते हैं जो शब्द के बाद में जुड़ते हैं, बाद में जुड़ते हैं। जैसे देखना ध्यान से, लिख शब्द है, लिख में क्या जुड़ा हुआ? आई एक प्रत्यय है, आई। ऐसे बाद में जो ध्वनि आती है वही प्रत्यय है। जैसे इसमें हम बात करें चंचल शब्द है, चंचल, ठीक है, चंचल का स्त्रीलिंग क्या होता है? चंचला होता है। आ लगा दिया, क्या लगा दिया? आ लगा दिया। सुत माने होता है बेटा, सुत माने क्या होता है? पुत्र का पर्यायवाची है। लेकिन सुता माने होती है बेटी, सुता माने क्या होती है? बेटी होती है। जैसे आत्मज शब्द हो गया, आत्मज कहते हैं बेटे को, पुत्र को। ये पर्यायवाची में भी आएंगे आपके सामने, तब पूछूंगा भैया याद है, तो आप कहना हाँ जी याद है। आत्मज पुत्र को, आत्मजा बोलते हैं किसको? पुत्री को कहते हैं। किसको कहते हैं? पुत्री को कहते हैं। जैसे शिष्य का क्या होता है आपका, अब आप बताओ शिष्य का क्या होगा? आपका भवदीय बोलते हैं, लड़के बोलते हैं आपका भवदीय, आपका भवदीय। प्रियतम, मेरे तो प्रियतम प्राण प्यारे पता नहीं कहाँ घूम रहे हैं, प्रियतम, ठीक है, ए आ गया। आचार्य, आचार्य, बोलो भाई, आचार्य जी का क्या बना दे? आचार्य जी का, ठीक है भैया। जैसे अनुज होता है छोटा भाई, अनुज होता है छोटा भाई, अनुज का क्या हो जाएगा? अग्रज, अग्रज होता, अग्रज होता बड़ा भाई, जिसका जन्म अग्र यानी कि पहले हो गया हो, आपसे पहले हो गया हो, तो आपसे पहले जिनका हो गया, कमेंट रिफ्रेश करो, आपसे पहले जिनका जन्म हो गया हो वो आपके बड़े भाई। अनु मतलब वो पीछे होता है, पीछे पीछे, अनु, अनु मतलब बाद में जन्म हुआ तो छोटे भाई है। क्या है? छोटे भाई है। जैसे पूज्य शब्द हो गया, जैसे महाशय शब्द हो गया, महाशय शब्द हो गया, इनका स्त्रीलिंग बहुत पूछा जाता है, सभी का, सभी का पूछा जाता है। बोलो भाई क्या बन जाएगा? छात्र का छात्रा बन जाएगा, बिल्कुल बनेगा, क्यों नहीं बनेगा, आ लगा के बन जाएगा। शिष्य का क्या बनेगा? शिष्या बन जाएगा। शिष्या लड़की को रिप्रेजेंट करेगा, प्रतिनिधित्व करेगा किसका? स्त्री जाति का। भव दिया होता है, प्रियतमा होगा, क्या बोलोगे? प्रियतमा हो जाएगा। ठीक है जी। आचार्य का क्या हो जाएगा? स्त्रीलिंग आचार्य हो जाएगा। क्या हो जाएगा? आचार्य हो जाएगा, आचार्य। तो क्या बोलोगे? इधर तो हो गए ये सारे पुल्लिंग के, और इधर क्या हो गया आपका? ये स्त्रीलिंग हो गया। तो स्त्रीलिंग कैसे बनता है? आ लगा करके बनता है। अनुज शुक्ला जी बहुत धन्यवाद, दिल से धन्यवाद। अनुज का क्या होगा? अनुजा होगा प्यारे दोस्त। क्या होगा? छोटी बहन अनुजा होती है। अग्रज, अग्रज तो हो गया बड़ा भाई, अग्रजा बड़ी बहन, जिसका जन्म आपसे अग्र हुआ हो, आगे हुआ हो, यानी आपसे पहले हुआ हो। चलो भाई, अब पूज्य का क्या होगा? पूज्य का पूज्या हो जाएगा। महाशय का क्या हो जाएगा? महाशया हो जाएगा, महाशया। श्याम का क्या बनता है? श्याम का श्यामा बन जाता है। क्या बन जाता है? श्याम का श्यामा बन जाता है। बोलो भाई, कोई दिक्कत, कोई परेशानी? बहुत बढ़िया। महोदय का क्या बनेगा भैया? महोदया बन जाएगा। बहुत अच्छा शब्द पूछा है और ये बनने योग्य भी है। महोदय का क्या बन जाएगा? महोदया बन जाएगा। क्या बन जाएगा? महोदया बन जाएगा। ठीक है जी, कोई भी दिक्कत? बोले, बोलो भाई फटाफट से। बहुत बढ़िया, ग्रेट ग्रेट, गजब। स्वाभिमान का स्वाभिमति हो जाएगा? नहीं होगा। स्वाभिमान का स्वाभिमति शब्द होता कोई? स्वाभिमति सुना तुमने है अपने पास से? खाली मान भी दे दिया तो मैं मती कर दोगे उसका। <laughs> सर आप पूरी हिंदी पढ़ाते तो पढ़ अच्छा होता। प्यारे बच्चे, अगर आपका पैट के सिलेबस में पूरी हिंदी होती तो पूरी पढ़ाते बिल्कुल, लेकिन अभी नहीं है। हिंदी पढ़ने के लिए कम से कम चार महीने चाहिए कंप्लीट हिंदी। खाकी बैच में पढ़ाइए कंप्लीट हिंदी, चार महीने लग गए। बोलो भाई फटाफट से, कोई दिक्कत इस बात में भाई, यहां तक की बात में। अब आते हैं अगला हमारा नी प्रत्यय। कौन सा प्रत्यय? नी प्रत्यय का प्रयोग करके, नी प्रत्यय का प्रयोग करके स्त्रीलिंग का निर्माण। क्या बनाना? नी प्रत्यय का प्रयोग करके स्त्रीलिंग बनाना, नी प्रत्यय का प्रयोग करके स्त्रीलिंग बनाना। ठीक है, तो कहां लगेगा नी देखना। तो जैसे प्रश्न आ गया हाथी, अब आपको लॉजिक पता है कि हाथी का क्या होता है, हाथी का क्या होता है। आप कहेंगे भैया हथनी होता है, हथनी, तो ये शब्द गलत हो गया, हथिनी होता है। तो शब्द भी ठीक लिखना है हमेशा, हथिनी होगा। क्या होगा? हथिनी होता है। क्या होता है? हथिनी होता है। चलो भाई, चलो भाई, डॉक्टर के बारे में कल बात करेंगे प्यारे बच्चे। मैंने बताया ना वो उभयलिंगी है, उभयलिंगी मैं कल बताऊंगा कैसे उनको पहचानेंगे, क्या तरीका है, तो वो अच्छा अच्छा टॉपिक है एक। हाथी हो गया आपका, हथिनी बन जाएगा। क्या बन जाएगा? हथिनी बन जाएगा। तो जैसे तपस्वी शब्द होता है, दीर्घ ही वाले तपस्वी शब्द होगा तो इसका बच्चे बना नहीं पाएंगे बहुत सारे। भील शब्द है, भील का तो बना दोगे भैया नी जोड़ करके। स्वामी का बनाओ, स्वामी का, स्वामी का क्या हो जाएगा आपका? अभिमान, ऐसे बोलते ना इसका, अभिमान का क्या होगा स्त्रीलिंग, अभिमान का क्या स्त्रीलिंग हो जाएगा। ठीक है, एकाकी ये पूछा गया यूपीएसआई में इसी वर्ष, और प्रश्न आयोग उठाता है। ठीक है, और क्या रह गया इसमें? यशस्वी शब्द रह गया। क्या रह गया? यशस्वी शब्द रह गया, इसका स्त्रीलिंग बताएंगे। यशस्वी का स्त्रीलिंग क्या बन जाएगा? हंस का स्त्रीलिंग बताएंगे, हंस का स्त्रीलिंग। ये वो वाले हैं सारे, जैसे बस हो गए, ये वो वाले हैं सारे जिनमें प्यारे दोस्त क्या बोलेंगे आप भैया, जिनमें नी लग करके बनेगा। बहुत बढ़िया भाई, बहुत सही। देवर का बन जाएगा, नहीं देवर का आनी से बनेगा, देवरानी। आनी वाले अभी बताऊंगा आपको। अब देखो ध्यान से समझना, यहां दीर्घ ई थी, हाथी में दीर्घ ई थी, ये क्या बोलेंगे? लघु ई से बना जी। कैसे बना? लघु ई से, तो ऐसे ही बनाना। तपस्विनी तो लघु ई बन जाएगी। जो वाली इनकी ये दीर्घ ई है, सीखने की बात सीखो।
जो दीर्घ ई है वो किसमें बदल जाएगी? छोटे में बदल जाएगी। तो तपस्वी तब जोड़ना नी, तब जोड़ना नी, तो इसमें तो है नहीं, भीलनी ये तो ऐसे ही हो जाएगी। अंत में अगर ई है तो नियम है, अंत में ई, जैसे स्वामी है अंत में, तो इस वाली बड़ी ई को क्या बनाओगे? पहले छोटी बनाओ, बना दी छोटी, ये बन गई जी छोटी, बन गई बिल्कुल। अब नी जोड़ दो, बात खत्म, स्वामिनी। अभिमान, इसमें बाद में ई है ही नहीं, तो फिर भी बनेगा अभिमानिनी होता है। क्या होता है? अभिमान का अभिमानिनी। यूपीएसआई का पूछा हुआ बहुत जबरदस्त प्रश्न। एकाकी, तो क्या बोलोगे? एकाकीनी हो जाएगा भैया। क्या हो जाएगा? एकाकीनी हो जाएगा। बोलो भाई फटाफट से, एकाकीनी हो जाएगा। यशस्विनी की बात करते हैं तो प्यारे दोस्त क्या होगा? यशस्विनी होगा। नहीं बच्चे, स्पेशल कोर्स नहीं है। यूपीएसआई वालों को पढ़ाई तो वो यूपीएसआई कोर्स में, यूपी पुलिस कांस्टेबल के लिए पढ़ाई तो वो यूपी कांस्टेबल वाले कंबाइंड कोर्स में। अलग से मेरा हिंदी का कोई कोर्स नहीं है। अभी इतना बड़ा मास्टर नहीं बनाना मैं कि स्पेशल कोर्स ले आऊं, लेके आऊंगा 2035 में <laughs> जब तुम्हारे बच्चे तैयारी करेंगे। अध्यक्ष का क्या होगा? अध्यक्षा हो जाएगा, अध्यक्ष का अध्यक्षा हो जाएगा। चलो बोलो भैया फटाफट से, फटाफट से बोले। बहुत सही, अच्छा क्वेश्चन दिया मृत्युंजय जी। सुहास का, सुहास का बहुत बढ़िया, सुहासिनी होता है। सुहास का क्या होता है? सुहासिनी होता है। बहुत बढ़िया भाई मृत्युंजय, शाबाश। सुहासिनी इसको कहते हैं अच्छा बच्चा। चलो ऋषि अभी नहीं, ऋषि बताएंगे आगे चल के, ऋषि का होगा ईका में ऋषि का बनता, उसको उसमें लेंगे जब मैं आपको इकट्ठे बताऊंगा ना। विधवा का होता है आपका विधुर होता है पुल्लिंग, जब वो वाली लिस्ट पढ़ेंगे, वीर का वीरांगना होता है, वो वहां पढ़ेंगे। एकाकी का मतलब बता दो भैया। एकाकी होता एक अंक का नाटक, एक अंक का नाटक लेखक लिखते हैं एकाकी। चलो भाई बोलो, भवदीय किस अर्थ में लिखा जाता है? भवदीय स्नेह के अर्थ में लिखा जाता है। जैसे मैं पत्र लिख दूं कोई और बाद में बोल दूं मैं आपका भवदीय, आपका भवदीय। ओके जी, चलो कोई भी दिक्कत इसमें, कोई भी दिक्कत इसमें? नी से बना सकते हैं भाई, नी वाले शब्द आपको याद रख लेने। अब आते हैं इन वाले, कौन से? इन वाले, देखना ध्यान से, छठा आया, या तो इन लगाओ या आइन लगाओ, इन, आइन या आनी, ये जाति सूचक को दर्शाते हैं, जाति आती है जिनमें। इन आइन, इन आइन आनी लगाकर, लगाकर जाति सूचक का निर्माण। जाति सूचक किसको? जाति का बोध कराने वाले, जाति सूचक, जाति सूचक शब्दों का निर्माण। क्या बोलोगे? जाति सूचक शब्दों का, स्त्रीलिंग निर्माण, क्या या बोल दें जाति सूचक शब्दों का स्त्रीलिंग में परिवर्तन, क्या बोलेंगे? स्त्रीलिंग में परिवर्तन होगा। तो कैसे करेंगे भैया, देखना, इस पर बहुत प्रश्न पूछे गए हैं। यूपी कांस्टेबल देखो आप, चाहे उसका उनचास पाँच सौ अड़सठ का प्रश्न देखो, इकतालीस पाँच सौ का देखो, जाति सूचक शब्दों पे पूछ लिया, ठीक है जी। चलो भील क्या होता है जी? भील होते हैं भैया, कैसे बताऊं तुम्हें, भील एक जनजाति है। भील क्या होती है? भील एक जनजाति है, भीलनी। चलो तो देखना, या तो इन लगाना या आइन या आनी। तो जैसे पंडित शब्द हो गया, पंडित शब्द हो गया, पंडित, ठीक है, तो पंडित में इन लगाऊं या आइन, तो पंडितीन लगा दूं क्या? इन तो ऐसे लगेगा छोटी इन वाला, तो एक तो शब्द बनेगा पंडितीन है, एक शब्द बनेगा पंडिताइन, आइन लगाऊं तो पंडिताइन बन जाएगा, और एक शब्द बनेगा पंडित आनी, तो क्या बनाए भैया? पंडितानी अशुद्ध शब्द है, पंडितिन अशुद्ध शब्द, पंडिताइन होता है। क्या बोलेंगे? पंडिताइन होता है, ठीक है जी, क्या बोलेंगे? पंडिताइन होता है। चलो भाई, हाँ बिल्कुल, एकांकी का निर्माण जो हुआ ना, लेखक जो लिखते हैं वो एकांकी लिखते हैं। एकांकी का निर्माण एकाकी से ही हुआ, एक अक, एक अक, एक हिस्सा जिसको हम बोलते हैं, ठीक है। देखो ध्यान से, पंडित, तो पंडित का क्या बोलेंगे भैया? पंडिताइन हो जाएगा। तो इन तीनों में से लगा करके देखना और देखना शुद्ध कर पाते हो या नहीं, नहीं करो तो याद रख लेना। जैसे कुम्हार शब्द है, ये यूपी पुलिस पूछा, तो कुम्हार में इन लगाऊं तो कुम्हारिन, कुम्हाराइन या कुम्हारानी, तो क्या बोलोगे? कुम्हारिन सही लग रहा है जी, कुम्हारिन होता है और यही शुद्ध है। क्या बोलोगे? कुम्हारिन होता है। जैसे माली शब्द है, माली, तो लघु ई तो बनानी बनानी है, ये बात कभी मत भूलना। मालिन होगा, क्या होगा? मालिन होगा। सुनार का बताना जरा, कोशिश करना भाई बनाने की, सुनार का बताओ, सुनार का। जैसे जुलाहा होता है, जुलाहा होता है, जुलाहा बताएंगे, जुलाहा का क्या हो जाएगा? जुलाहा का बताओ क्या हो जाएगा? कहीं भी लिखा हुआ जुलाहा। जैसे पड़ोसी शब्द लिखा हुआ, पड़ोसी क्या लिखा हुआ है? पड़ोसी शब्द लिखा हुआ है। धोबी शब्द आता है, बड़ा पूछा जाता है, धोबी, ठीक है। जैसे सुनार हो गया। लुहार शब्द हम ले सकते हैं, क्या? लुहार शब्द हम इसमें ले सकते हैं, ठीक है जी। चलो एक जाति रह गई, तेली, तेली ले सकते हैं, और भी कोई भी आए तो अर्थपूर्ण बनाने का प्रयास करना भैया।
सुना राइन कर दूं, सुना राइन कर दूं। एक बच्चा बना रहा सुना रीन, देखो ऐसे लिख रहा है ये बच्चा। आप बताओ क्या ये बच्चा हमारी बात सुन रहा है? मैंने बोला छोटी ई से बनेगा। कैसे बनेगा? छोटी ई से बनता है। किससे? छोटी ई से बनेगा। तो सुना रीन नहीं, सुना ऋण होगा। क्या होगा? सुना ऋण होगा। क्या हो जाएगा? सुना ऋण होगा। जुलाहा का क्या होगा? जुलाहा का क्या होगा? जुलाहिन होगा। क्या होगा? जुलाहिन होगा। पड़ोसी का क्या? पड़ोसन। बहुत सारा बच्चा विकल्प में इसको चुन के आ जाता है, पड़ोसन। तो अन्न से कभी बनता ही नहीं है, इन से बनेगा। तो इन से बनेगा तो क्या बनाएंगे? पड़ोसिन सही शब्द होता है। इन से बनाना, छोटी ई और न, पड़ोसन कोई शब्द सही नहीं होता। धोबी का धोबिन होता है, धोबन मत कर देना, अन्न से नहीं बनता, इन से बनता है, धोबिन। लुहार का बनाओ भाई, क्या बनेगा? लुहारिन बनेगा। क्या बनेगा? लुहारिन बनेगा। तेली का क्या बनता है? तेलिन बन जाएगा। क्या बन जाएगा? तेलिन बन जाएगा। तेली का क्या बनेगा? तेलिन बन जाएगा। कोई भी दिक्कत भी इस बात में? ये तो चलो इन लगा लिया आपने, इन आइन या फिर आनी लगाओगे। क्या बोला? इन आइन या फिर आनी लगाओगे। समझे बात को? क्या लगाएंगे? इन आइन या फिर आनी लगाएंगे। बहुत बढ़िया। नौकर का नौकरानी। अभी आनी वाले कहां आए हैं? आनी वाले तो दूंगा, ये देखो आनी वाले। देखो भाई, सेठ का क्या बनाओगे? सेठिन बना दोगे क्या, या सेठनी या सेठाइन बनाओगे? तो देखना ध्यान से क्या बनाएंगे। इंद्र शब्द हो गया, इंद्र, इंद्र का क्या बनाओगे? जैसे देवर शब्द हो गया, देवर का क्या बना दोगे, जो बच्चे ने पूछा। जैसे इसी में पूछा जाता है, मेहतर शब्द बोलते हैं, मेहतर शब्द बोलते हैं पिता को, ठीक है। जेठ शब्द हो गया, जेठ शब्द हो गया, ठीक है, जेठ शब्द हो गया। भव शब्द हो गया, भव शब्द, ठीक है। नौकर शब्द हो गया, नौकर। और एक जो मैं बताता हूं आपको क्या, कि ये बहुत पूछा जाने वाले लगा है आजकल, मुगल का, मुगल का क्या होगा? तो सेठ का सेठाइन कभी मत करना, गलत हो जाओगे। सेठ का क्या होता है? सेठाइन कभी मत करना, क्या बोलोगे? सेठानी होता है। इंद्र का, अब बच्चे यहां पर देखते हैं, इंद्रानी कर दूं, नहीं जी, मैंने कर दिया इंद्राणी। भैया ये तो नियम में भी नहीं था, ये तो नियम में भी नहीं था, फिर आपने क्यों कर दिया ये? तो भैया मैंने बताया था ना, रे के साथ अणे आता है। हिंदी भाषा कहती है रे के साथ अणे को प्राथमिकता दो। जैसे रावण थोड़ी होता है, रावण होता है। जैसे कहते हैं कृष्ण होता है आपका, सॉरी कृष्ण होता है। जैसे आपका लक्ष्मण हो गया, क्या हो गया? लक्ष्मण हो गया, कृष्ण शब्द हो गया। आप कहेंगे इनमें तो रे नहीं है, तो उन्होंने बोला रे छह क्षत्रिय आपका और छह षटकोण, इनके साथ अणे लिखने का प्रयास करना, ने मत लिखना। इसीलिए रे में रामायण में रामायण थोड़ी होता है, रामायण होता है। क्या होता है? रामायण होता है। ये बहुत गहरी बात है, ये गहरी बात है, ठीक है, इसको साध के रखना अपने साथ। इंद्राणी, तो इंद्र का इंद्राणी नहीं, इंद्राणी होगा। देवर का क्या होगा? देवरानी होगा। क्या होगा? देवरानी होगा। तो उन्होंने बोला जब कभी भी संयुक्त आए, संयुक्त आए तो किसका प्रयोग करना? अणे का करना। अब ऐसे मत करने लग जाना देवरानी, नहीं जी, देवरानी ही होता है। मुगल का क्या होता है? मुगलानी होगा। क्या होगा? मुगलानी होगा। नौकर का नौकरानी होगा। क्या होगा? नौकरानी होगा। तो ये संयुक्त वाला रह बोला, संयुक्त वाला, रावण नहीं। बोलो भाई भवानी का क्या, भव का क्या हो जाएगा? भवानी हो जाएगा। जेठ का क्या हो जाएगा? जेठानी हो जाएगा। मेहतर का मेहतरानी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? मेहतर का मेहतरानी हो जाएगा। मेहतर का मेहतरानी हो जाएगा। मुगल का बिल्कुल ठीक है, मुगलानी, बहुत गजब। ये थोड़ा अजीब सा लगता है, बहुत सारे बच्चे कहते हैं मुगलाइन बनेगा, एकदम गलत है। कहाँ से आया? यूपीएसआई से आया। मुगल का भैया तुम्हें कैसे पता है यूपीएसआई से आया? क्योंकि मैंने वो सारे सेट कराए हैं। और हो सकता है आपके घर में भी बच्चा दरोगे बने हो, दरोगे एक नहीं बना। अच्छा जी, अब आते हैं इन वालों पर। भैया आइन वाले तो बची गए, आई वाले तो बची गए। जैसे नाई शब्द का क्या होगा? अब इसमें इन लगाऊं या आइन लगाऊं या क्या लगाऊं, इन लगाऊं या आइन। जैसे पंडित में लगाया था मैंने, पंडित में। जैसे हलवाई शब्द हो गया, इसमें भी तो बड़ा ई आ रहा है, इसका बताओ क्या बन जाएगा। जैसे बाबू शब्द फेवरेट शब्द सबका बाबू। जैसे मास्टर शब्द होता, मास्टर शब्द का क्या हो जाएगा, मास्टर शब्द का। ऐसे ही मिसिराइन होता है, मिसिर, मिसिर से बनता है। लाला शब्द होता है भैया, क्या लाला शब्द होता है। जैसे बनिया शब्द होता है, बनिया क्या होता है, बनिया शब्द होता है। ओझा होती है, ओझा, ठीक है। ठाकुर होता है, ठाकुर बड़ा पूछा जाता है परीक्षाओं में, ठाकुर। अरे भैया कहाँ गए ठाकुर, क्या बोलेंगे देखना ध्यान से, क्या बोलेंगे, ठाकुर हो गए। तो देखो भैया ध्यान से क्या बनेगा। तो नाई का हमेशा नाइन बनाना, छोटी ई रखना, क्या रखना, छोटी ई। हलवाई का हलवाइन बनाना, छोटी ई रखना, क्या बोलेंगे स्त्रीलिंग में छोटी ई रहेगी। बाबू का बाबू इन बना दूं, बाबू आनी बना दूं, नहीं जी, क्या बनता, आइन से बनता, बबू आइन। यानी लड़का तो बाबू होता है और लड़की होती है बबुआइन। तो अपनी वाली को बाबू मत बोलना, बाबू मत बोलना। क्या बोलोगे आज से अपनी वाली को? बबुआइन बोलोगे। क्या बोलोगे? बबुआइन। अगर आप उसको बाबू कहते हैं इसका मतलब है आप बता रहे हैं कि उसका जो जेंडर है वो मेल है। तो ऐसा गलती मत करना, है ना। बाबू का बबुआइन होता है। क्या होगा बाबू का? बाबू का भैया बबुआइन हो जाएगा। क्या बनेगा? बाबू का बबुआइन बन जाएगा। ओके, चलो भाई, मास्टर का मास्टराइन बनता है। क्या बनता है? मास्टराइन बनता। मास्टर नहीं करोगे गलत हो जाओगे। ठाकुर का ठकुराइन बनेगा। क्या बनेगा? ठकुराइन। मास्टर का मास्टरनी मत कर देना, कहेंगे जी गांव में तो मास्टरनी कहते हैं, तो गांव में तो ठकुरानी भी कहते हैं, गांव में तो पंडितानी भी कहते हैं, नहीं बनेगा। मिस मिसिर का क्या बनेगा आपका? मिसिराइन बन जाएगा। क्या बन जाएगा? मिसिराइन बन जाएगा। लाला का क्या बन जाएगा? ललाइन बन जाएगा। क्या बन जाएगा? ललाइन बन जाएगा। बनिया का क्या बन जाएगा? बोलो भाई, बनिया का बनियाइन बन जाएगा। आइन छोटी ई से बनाना। क्या बोलोगे? ओझा का क्या बन जाएगा? ओझाइन बन जाएगा। चौबे का चौबाइन बन जाता है। समझे भैया? Rakhi Yadav Gudiya, thank you so much. बाबूनी नहीं होगा। अब तुम अपने पास से कुछ भी सोचते रहो, ये नहीं होगा। मैंने आपको बता दिया बाबू का बबुआइन होगा। बाबूनी शब्द लग रहा ठीक, आप कहोगे भैया हमें बबुआइन भी ठीक नहीं लग रहा, लेकिन होता है, क्या करें। बोलो भाई फटाफट से। वकील एक पद है प्यारे बच्चे, कल पढ़ेंगे। उभयलिंगी हम कल पढ़ेंगे। तो उम्मीद करूंगा आज तक का आपको ये सब कुछ बढ़िया लगा होगा। तो एक बार पढ़ के तब पांच मिनट बाद अच्छे से रिवाइज करके तब बताना मजा आया या नहीं आया। ओके, तो पहले देख लेना इसको, तभी खाना वाना खाना। तो ख्याल रखो अपना बहुत सारा। Thank you so much, bye bye. और जितना मैंने लिखवाया उतना याद करो, हंड्रेड परसेंट रामबाण है। ओके।